हेलो my dear friends, आशा करते हूँ आप सब अपने घर में सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए मैं एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहती हूँ। वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक ज़रूर देखना। अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट करना। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। जी हाँ दोस्तों, हम इंसान अक्सर छोटी छोटी बात को लेकर गुस्सा हो जाते हैं, लेकिन ये जो गुस्सा होते हैं वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। ये हमें शारीरिक और मानसिक रूप में बहुत प्रभावित करते हैं। तो गुस्सा यानी कि क्रोध जो है हमारी परम शत्रु, तो हम कैसे इसे कंट्रोल करें, यानी कि how to control our angriness. इस बारे में इस बारे में मैं आपको आज सात सूत्र बताऊंगी। अगर आप इस सूत्रों को अभ्यास करें तो आपकी जीवन खुशियों से भर जाएगा। चलिए अब जानते हैं क्या है ये सात सूत्र। इस सूत्र के बारे में शिरडी के sai baba उनके भक्त को समझाए थे। भगवत गीता में भी भगवान कृष्ण ने उनकी सखा अर्जुन को भी इस बारे में बताए थे। चलिए जानते हैं क्या है सात सूत्र, यानी कि how to control your angriness, seven solution formula. पहले होता है, ध्यान से सुनो मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड्स, पहले होता है सोचना, यानी कि आवर थिंकिंग कैपेबिलिटी। अगर हम बोलने से पहले, कुछ बात बोलने से पहले सोचेंगे, हमारी जिह्वा के ऊपर आप नियंत्रण कर सकते हो। आप जब किसी व्यक्ति के ऊपर क्रोधित हो तो आप क्या करते हो, बात कहने घड़े जरा सोचो, क्या इस बात को बोलने से पहले, क्या बात बोल बोलने के बाद इस व्यक्ति क्रोधित नहीं हो जाएगा? क्या मैं ज़्यादा क्रोधित हो जाता हूँ? इसको सोचो। जब आप सोचोगे तभी आपके अंदर पॉजिटिव थिंकिंग आएगा। जब पॉजिटिव थिंकिंग आएगा तभी आपका जो क्रोधित का गुण है वो कम हो जाएगा। नंबर टू, शांत रहना।
जब भी आप क्रोधित हो जाते हो कि क्रोध ही एक एक ऐसी ही चीज़ है जो व्यक्ति को हमेशा सर झुका के चलना चाहता है। कभी भी आप क्रोधित होकर आपके सर ऊपर करके नहीं चल पाओगे। हमेशा क्रोध हमारे सर को नीचे रखता है। शांत रहना सीखो, क्योंकि भगवान ने अगर दो पक्षों को रखता है तो अपनी पक्ष जरूर आएगा, तभी भी आप शांत होकर आपका पक्ष रखोगे, देखोगे आपके अंदर जो क्रोध का गुण है वो भी कम हो जाएगा। ये मेरा दावा है। नंबर थ्री, स्थान को परित्याग यानी त्याग करो। अगर आप किसी व्यक्ति या किसी स्थान के ऊपर क्रोधित हो तो आपको क्या करना है, इस स्थान को छोड़ के चले जाओ। जब आप चले जाओगे इस स्थान को छोड़ के, तभी आप देखोगे थिंकिंग यानी सोचने के लिए कुछ टाइम पाओगे। जब आप थिंकिंग करोगे तो आपके अंदर यानी आपके माइंड यानी कि दिल के अंदर आप क्या करोगे ना, पॉजिटिव थिंकिंग ला सकते हो। जब पॉजिटिव थिंकिंग ला सकते हो तो आप भी क्रोधित के ऊपर आप नियंत्रण कर सकते हो। नंबर चार, माफ़ करना, ये सबसे बेहतर है, सबसे महत्वपूर्ण है। माफ़ करें करना यानी कि क्षमा देना। मेरे प्यारे मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता है अगर कोई बंदा यानी कि कोई व्यक्ति गलत करता है तो आप उसको क्षमा करो। क्षमा एक ऐसी चीज़ है, जब आप क्षमा करोगे तभी दूसरा जो बंदा है वो आपके ऊपर खुश होगा। तो क्या करना है, आपके अंदर, आपके माइंड एंड दिल के अंदर आप माफ़ी का जो चीज़ है, फॉरगिवनेस का जो चीज़ है, उसको डेवलप करो। नंबर पाँच, हंसना। जब आप क्रोधित हो जाते हो, आपके अंदर क्रोध बढ़ जाता है, तभी उसी घड़ी ऐसे कुछ घटनाएं के बारे में आप सोचो। जब आप क्रोधित हो जाते हो तो आप इसी घड़ी ऐसी चीज़ यानी ऐसी घटनाएं के बारे में सोचो, तब आपके फेस पर हंसी आ जाए, यानी कि हंसने का चीज़ सोचो। जब आप हंसोगे तभी आपके अंदर क्रोधित का जो गुण है वो भी कम हो जाएगा। नंबर सिक्स, गाना सुनना। ये हमारी जो आधुनिक जो चीज़ होता है, हम लोग के, हम जब छोटे उम्र वाले बच्चे हैं, हम लोग क्या करते हैं ना, जब क्रोधित हो जाते हो पहले आप उसको स्थान त्याग करो, दूसरा है गाना सुनो। आपके जितने जितने प्यारे गाना है उसको उसी में डूबी जाओ। क्रोध या चीज़ है इस उसको भूल जाओ। नंबर सेवन, मिरर के पास खड़े हो जाना। Mirror is our image.
आप जब हंसते हो तो मिरर के जो रिफ्लेक्ट इमेज वो भी हंसता है। आप जब गुस्से पर होते हो तो आपके जो रिफ्लेक्ट इमेज वो भी गुस्सा होता है। आप अगर क्रोधित हो तो रिफ्लेक्ट इमेज भी क्रोधित होता है। तो मेरे दोस्तों, ऐसे सात सूत्रों को अभ्यास करो, देखो कि आपके जीवन खुशी से भर जाएगा। अगर ये सात सूत्रों को अभ्यास कर करोगे, ये मेरा दावा है कि आप एक बेहतर लाइफ जी सकते हो। अगर ये वीडियो शेयर करो, कमेंट करो, दूसरों दूसरों के पास भेजो जो क्रोधित होता है। Okay, and subscribe me. Thank you, have a nice day.